बाबा अक्सर अपने भक्तों की बीमारियों को लेते थे और उन्हें दूर करते थे। इस संबंध में महलसापति के पुत्र मार्तंड महलसापति ने एक सुंदर अनुभव सुनाया। एक बार मेरी माँ नंदूर शिंगोट नामक गांव में अपने भाई के यहाँ गई थी। एक दिन मेरे पिता हमेशा की तरह बाबा के साथ बैठे थे, जब अचानक बाबा ने कहा, हे भगत, मेरे एक भक्त को फोड़ा हो रहा है। देखो, मेरे कूल्हे पर भी फोड़ा है, लेकिन अब यह ठीक हो जाएगा। पिताजी ने देखा कि वास्तव में बाबा के कूल्हे पर फोड़ा हो गया था और वे इससे पीड़ित थे। इससे मेरे पिता चिंतित हो गए। बाबा ने यह देखा और मेरे पिता से कहा, चिंता मत करो, यह दो या तीन दिनों में कम हो जाएगा। दरअसल बाबा के शब्द बड़े रहस्यमयी हैं। मेरे पिता को उस समय इस बात का एहसास नहीं था कि ये शब्द उनके बारे में हैं। दो तीन दिन बाद बाबा के कूल्हे का फोड़ा टूट गया। दो तीन दिनों के बाद नंदुर शिंगोट में पिताजी को अम्मा का एक पत्र मिला। उस पत्र में माँ ने बताया कि वह अपने कूल्हे पर एक फोड़ा से पीड़ित थी और एक निश्चित दिन दर्द से राहत मिली और दो या तीन दिनों के बाद फोड़ा गायब हो गया। उस चिट्ठी को पढ़ने के बाद हमें एहसास हुआ कि जब से बाबा ने मुझे बताया कि उसके कूल्हे पर फोड़ा है, अम्मा का दर्द कम हो गया और जिस दिन उसे फोड़ा हुआ उसी दिन उसके कूल्हे पर बाबा का फोड़ा शिरडी में हुआ। पिताजी बहुत दुखी हुए कि बाबा ने अपनी पत्नी के दर्द को स्वीकार कर लिया और मुझसे कहा, अरे मार्तंड, क्या तुमने देखा? बाबा ने तुम्हारी माँ को राहत देने के लिए उसका दर्द लिया। उसे हमारे कारण बहुत कष्ट उठाना पड़ा। 1908 के बाद एक बार बाबा ने कहा, खंडोबा से जुड़े लोगों को जल्द ही परेशानी होगी, लेकिन उन्हें डरने की जरूरत नहीं है। मैं वही करूंगा जो जरूरी है। कुछ दिनों के बाद महलसापति की पत्नी और उनकी बेटी गंभीर रूप से बीमार पड़ गए। कुछ दिनों बाद परिवार के अन्य सदस्य भी बीमार पड़ गए। बाबा के दर्शन करने आए भक्तों में से कुछ डॉक्टरों को इस बात का पता चला और उन्होंने महलसापति को कुछ दवाएं दी। जब महलसापति बाबा से दवा के बारे में संपर्क किया गया तो उन्होंने उन्हें दवा का उपयोग न करने के लिए कहा। वे अपने हाथों में सटक लहराते हुए मस्जिद के चारों ओर गए और कहा, आओ देखो तुम्हारी शक्ति क्या है।
यदि तुम मेरे पास आओगे तो मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि मैं अपने हाथ में इस छोटी सी छड़ी के साथ क्या कर सकता हूँ। उन्होंने किसी अदृश्य शक्ति को धमकी दी। वह बाबा का महलसापति के परिवार के सदस्यों का इलाज था। नतीजतन महलसापति के परिवार के सभी सदस्य बिना किसी दवा के ठीक हो गए। बाबा की बीमारी से लड़ने की विधि आधुनिक चिकित्सा नहीं है, बल्कि यह पूरी तरह कारगर साबित हुई है। महलसापति की चार बेटियां थीं जानकीबाई, सीताबाई, रखुमाबाई और विठाबाई। उनकी शादी आसनगांव, दोचले, दोरहले और रुई गांवों के लड़कों से हुई है। गरीब होने के कारण महलसापति का उनके सगे संबंधियों द्वारा सम्मान नहीं किया जाता था। एक बार दूरहले में उनके एक रिश्तेदार ने महलसापति को किसी समारोह में अपने घर आने के लिए आमंत्रित किया। वहां जाने से पहले वह बाबा की अनुमति लेने के लिए मस्जिद गए। बाबा ने उससे कहा, वहां तुम्हारा अपमान होगा, जिस पर महलसापति ने कहा, बाबा न जाऊं तो क्या हुआ? जो लोग मुझे बुलाते हैं वे रिश्तेदार हैं। अगर मैं नहीं जाऊंगा तो वे कुछ भी सोचेंगे। सब लोग वहां रात के खाने के लिए मेरा इंतजार कर रहे हैं। मुझे जाना होगा, उसने कहा। बाबा चुप रहे। वह महलसापति बाबा से विदा लेकर एक मित्र के साथ दूर ले गए। जब वे वहां पहुंचे तो महलसापति ने देखा कि सभी उनके आगमन पर ध्यान दिए बिना खा रहे हैं और हाथ धो रहे हैं। अपमान के कारण महलसापति बिना खाए लौट आए और बाबा को बताया कि क्या हुआ था। बाबा अक्सर।